तो चैप्टर नमबर फॉर्टीन है जादूगर ये चैप्टर सी पढ़ चुके हां समझ चुके हां अते इस दे प्रशन उत्तर वी कर चुके हां राइट तो राइट दाउन दे ओन पेज नमबर 69 ऑन देस पाट पाशाते व्याकरण फरस्ट है वाका विच वर्तों जेकर तोसी वाका विच वर्तो कार चुके हो ता ठीक है अदरवाइस एना वाका नू अपनी बुक वीच विच नो डाउन कार सकते हो उड़ा माननू पौणा मीज़ चंगा लगना बच्चियानू जादू गर्दा जादू माननू पाया माननू चंगा लगा आड़ा है वदिया असी कल बहुत वदिया सरकस देखी वदिया मीज़ चंगी इड़ी रंग बिरंगे बहुत सारे रंगा दे बाग विच रंग बिरंगे फुल खिड़े होई सन नेक्स्ट है फुल वर्सोना मैं कल जहाज नू फुल वर्सोन दिया वेख्या कई वार जहाज किसे स्पेशल दिन ते जिमें 15 अगस्त होया उस दिन जहाज दुआरा फुलना दी वर्खा किती जन्दी है नेक्स्ट है हका बकका रैना हेरान रैना जादु गर्दा जादु वेक के सब हक्के बकके रह गए एक्लियर नेक्स्ट है विरोधि शब्द लिखो वधिया कटिया खाली पर रहा बच्चा नौजवान बच्चा बुडा वी हो सकते सारे कोई भी नहीं एक्लियर तीसरा है वचन बदलो जादूगर, जादूगरा साप सपा डंडा डंडे टोपी टोपियां आंडा आंडे हाथ हाथा जडों शब्दान शब्दांश मिन्स शब्द अंश किसे शब्द अगे लगके कि नवा शब्द बनादे उसनों अगेतर किया जानदा है जो शब्दाश किसे शब्द दे पिछे लग के के नवा शब्द बना अदेहान उना नूं पिछेतर पिछेतर नहीं है पिछेतर हुनदा है पिछेतर किया जानदा है किसे शब्द दे अगे दित्ता होया शब्द लगाना था अगेतर बनदा है दिखता है शब्द शब्द दे पिछे लग़ामां गेता की बनेगा पिछ एत्तर जिमे नी सफल, सफल प्लस नी नेरमल, नेरंतर, नीराकार, clear? नेक्स्ट है पिछेत्तर, जादू गर, गर इस शब्द जादू दे पिछे लगाया गया है बाजी गर, बाजी दे पिछे गर, सौधा गर, सौधा गर, सौधा दे पिछे गर असल विच असी एना शब्दान दे अगे या पिछे एक अलगतो शब्द लगौन दे हाँ जिननत अपना कोई अर्थूंदा है असी अपनी ग्रैमर दी नोट बुक विच भी अगेतर पिछे तर लिखांगी पर एहे अगेतर पिछे तर तुसी अपनी बुक दे उपर ही करोंगी फाइन, सो कम्प्लीट दीस बैक एकसराईस विच नोट भी किते होंगे एहे बैक एकसराईस नो तुसी इस बैक एकसराईस नो तुसी अपनी बुक दे विच ही कम्प्लीट करना है राइट, now we are going to read next chapter which is chapter number 15 इस तो बात असी chapter number 15 पढ़ांगे जो के है इमानदार लकड हारा, राइट write down date and day on this page 70, page number 71 इमानदार लकड हारा, इस चैप्टर नो मेरे नाल ही पढ़ा जावे इक लकड हारा सी, लकड हारा कौन हुँद है? जो जंगल विच लकड़ियां कटदा है उस दा ना नाव रामू सी, रामू बड़ा इमानदार सी, इक दिन ओहो जमना नदी दे किनारे इक रुखतों लकड वड रहा सी, अचानक ही उस दा कौहारा कौहारा जिस देना लकड़ियां कटदा है तुसी देख सकते हैं लेकिन एक कौहारा लकड हारा ने नहीं फड़ै, एक कौहारा किस ने फड़ै हुई है देवते नी अचानक ही उस दा कोहाडा नदी विच डिग पया रामू नदी किनारे बैट के रोन लग पया क्योंकि उसनू तैरना नहीं सी ओंदा ओह पानी विच डुब की नहीं सी मार सकदा ओह गरीब सी ओह ओह ओर नवा कोहाडा वी कुहाडा वी नहीं सी खरी सकदा ओहो रोंदा होया कह रहासी हाई रब्बा एक की होया हुण मैं लकडा की में वड़ांगा पैसे कितों लवांगा बचियां दा तिड की में परांगा एहे मेरे नाल अन्या क्यूं होया एहे सोचां सोचदा होया रामू पुब्बा मार मार के रोन लग पया रामू दा एहे वरलाप सुन के पाणी देवते दा दिल पसीज गया ओहो उसे वेले पाणी विच्चों आया ए पाणी दा देवता है पानी विचो आया ते बोले हैं, लेह फड़ एही है ना तेरा कुहारा, कुहारा सोने दासी, यालो कलर्ड दे, गोल्डन शेर्ड, सोने दासी गोल्ड दा, इमान्दार हॉन करके रामु ने कुहारा वेख दिया ही किहा, देवता सरूप एहे कुहारा मेरा नहीं है, एहे τां कि से होर्दा होवेगा देवता ने फिर डुबकी लगाई इस वारी चांदी दा इक कुहाडा लैके पाणी विचों बार निकलिया देवता बुलिया वेख पाई मेरे विचार विचता एही तेरा कुहाडा है लैफड एह कुहाडा चांदी दा सी उसनु वेख के लकड हारा चु नहीं खड़ा रहाबिंदी नहीं आएगी ओहो हाथ जोड के बोल्या बोल्या नहीं बोल्या महराज कुसला मिट्री साइन एह कुहाड़ा कीमती है एवी मेरा नहीं है किरपा करके में नूता मेरा ही कुहाड़ा देओ फॉल स्टॉप मिन्स दंडी तो बाद इन्वर्टेड कॉमा क्लोज क्लियर तो जो देवता सी पानी दा उसने पहली वारता सोनने दा कुहाड़ा दिखाया उसनू लकड़ारे नू ओदो भी लकड़ारे ने मना कर दिता क्योंकि उहुस दा है ही नहीं सी लकड़ारा एक इमान दुजी वार देवता ने डुब की लगाई पानी विच ता चांदी दा कुहाड़ा निकलिया ता भी लकड़ारे ने मना कर दिता के ही मेरा नहीं है नेक्स्ट, move to next page, तीजी वार फिर देवता ने पानी विच डुब की मारी इस वार ओहो लोहे दा कुहाड़ा लेके बाहर आया बोल लिया की एही तेरा कुहाड़ा है हुन कुहाड़ा वे के रामू दी खुशी दा कोई ठिकाना ना रहा खुशी दा ठिकाना ना रहा ना मींस बहुत खुश हो ना ओ बोल लिया हाँ एही मेरा कुहाड़ा है बहुत खुश हो या लकड़ारे दी इमानदारी नू वे के देवता खुश हो के बोल लिया रामू मैं तेरी इमानदारी ते बहुत खुश हाँ लेफड एहे सोने अते चांदी दे कुहाड़े वी तेरे ही हन सिख्या इमानदारी सबतों उत्तम मारग है या इमानदारी सबतों चंगी नीती उंडी है honesty is the best policy ता इस तरह लकड़ हारे नू अपनी इमानदारी दे नाल लोहे दे कुहाडे दे नाल नाल सोने अते चांदी दा कुहाड़ा भी मिलिया clear? इस कहाणी तो सानू एही सिख्या मिल दी है के सानू भी अपने जीवन वीच हमेशा इमानदारी दे रस्ते उत्ते ही चलना चाहिदा है जो चीज साड़ी है ही नहीं उसते अपना हक भी नहीं जमाना चाहिदा फाइन हून असी इस कहाणी विच आखे शब्दा नू अंडरलाइन करांगे लकड हारा इमानदार कुहाडा डुबकी लकडा अन्या पुबबा वरलाप पसीज डुबकी हो चुक्या है देवता लकड हारे ते अद्दक आएगा उपर नेक्स्ट है ठिकाना उत्तमारग एना शब्दानो टुसी आपनी नोट्बूक दे विच भी सबतовuld पहला कठी शब्दा दे शबद फिर ऑखे शब्दा दे रथ कठी शब्दान तो पहलना तुसी तीन को हारे वी ड्रा करोगे सबतोअ पहलला असी सोनने दा पहलना सोनने दे को हारे दी तर थिसी पिच्चर बनाओगे फिर चांदी दा फिर लोहे दा नेक्स्ट लकड हारा कौन हुन्दा लकडा वड के वेचन वाला अन्या बेइन साफी पुब्बा मार के मिंज उच्ची उच्ची दिल पसीजना तरस ओना टिड़ पेट डुबकी मारना पानी विच हेठा चले जाना वरलाप दुख विच रोना एना शब्दा दे अर्थ वी चंगी तना याद करो अते समझो उस्तो बाद असी लाइप गलास दे विच बैक एक्सरसाइज करांगे फाइन इस चैप्टर नू दुबारा तो चंगी तना पड़ो समझो हते इस दा रेटन वर कॉपी दे विच कंपलीट करो राइट ओके थैंक यू